नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, थंबनेल देख के आप सभी को ये ज्ञात हो ही चुका होगा कि ये वीडियो ALLAHABAD HIGH COURT से रिलेटेड होने वाली है। तो जो भी हमारे प्यारे साथी ALLAHABAD HIGH COURT का स्टेज वन एग्ज़ाम क्वालिफाई की कर लिए हैं और स्टेज टू एग्ज़ाम की प्रतीक्षा कर रहे हैं, तो उन सभी के लिए वीडियो काफ़ी खास होने वाली है। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो तमाम तरीके की, जो तमाम यूट्यूबर्स इस स्टेज टू एग्ज़ाम से रिलेटेड जो अफवाह फैला रहे हैं कि इसका एग्ज़ाम क्यों नहीं हो रहा है और क्या रीज़न है इसके पीछे। और मैंने जो आपको एक्सपेक्टेड डेट बताई थी स्टेज टू एग्ज़ाम के रिलेटेड, तो उस डेट पे एग्ज़ाम क्यों नहीं कंडक्ट हुआ, तो सारा कुछ चीरफाड़ हम इस वीडियो में करेंगे। तो वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले बात जो मैंने अभी यूट्यूब पे देखा, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस जो है रिकमेंडेशन में आ जाती हैं, तो उस पर मैंने देखा कि तमाम यूट्यूबर्स एक ही बात का रट लगाए हैं। एक ने कह दिया जिस बात को, उसी भेड़ चाल में सारे यूट्यूबर्स चल रहे हैं। लेकिन जो हमारे साथी होते हैं वो भी इस चीज़ को नहीं देखते हैं और उनको फॉलो करते रहते हैं। वो उन्होंने जो कह दिया उस चीज़ को आप, उसमें आप भी थोड़ा सा अपना दिमाग लगाए कीजिए कि किस तरीके से आपको बोतल में उतारा जा रहा है। इसलिए देखिए, मैंने अभी देखा एक वीडियो कि उसमें एक यूट्यूबर्स बता यूट्यूबर बता रहे थे कि चूँकि एनटीए में टेक्निकल इशू है, एनटीए के सॉफ्टवेयर में टेक्निकल इशू है, इसलिए आपका जो एग्ज़ाम है वो लेट हो रहा है। अब उसी भेड़ चाल में बहुत सारे यूट्यूबर यही सेम चीज़ बता रहे हैं कि जो एग्ज़ाम है वो टेक्निकल इशू की वजह से, सॉफ्टवेयर में टेक्निकल इशू है, टाइपिंग सॉफ्टवेयर में टेक्निकल इशू है, इसकी वजह से एग्ज़ाम लेट हो रहा है। तो क्या ये जो रीज़न है ये सही है या गलत है, इस चीज़ को हम थोड़ा सा देखेंगे। देखिए, एन टी एन टी ए ने ड्राइवर पोस्ट के लिए आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया स्टेज टू का। अगर टेक्निकल इशू होता तो ग्रुप डी का भी, जो ग्रुप डी का एग्ज़ाम है वो भी उसको तो एटलीस्ट कंडक्ट करा लिया जाना चाहिए। उसमें तो कोई टेक्निकल इशू वाली बात नहीं है, उसमें तो कोई टाइपिंग या स्टेनो स्किल नहीं है। तो अगर टेक्निकल इशू होता तो ग्रुप डी का एग्ज़ाम क्यों नहीं कंडक्ट कराया गया, उसको तो एटलीस्ट कंडक्ट करा लेना चाहिए था, क्योंकि ग्रुप डी का एग्ज़ाम टेक्निकल इशू से रिलेटेड तो है नहीं। टेक्निकल इशू तो सिर्फ और सिर्फ ग्रुप ग्रुप सी के जो आपका क्लर्क पोस्ट है और स्टेनोग्राफर पोस्ट है, इन दोनों के रिगार्डिंग है। आप और ये भी सोचिए कि एनटीए जैसा नेशनल लेवल का जो you know examination conduct कराती है वो, और उसमें जो सॉफ्टवेयर इशू, तो मतलब देखिए संभव तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन बहुत कम चांसेस है कि एनटीए जैसे एनटीए जैसे संस्था में सॉफ्टवेयर इशू से कोई सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम हो सकती है। नहीं होना ये संभव है, बट एनटीए से आप ये चीज़ उम्मीद नहीं कर सकते और ये रीज़न आप नहीं दे सकते कि एनटीए में सॉफ्टवेयर इशू की वजह से ही आपका एग्ज़ाम नहीं कंडक्ट हो रहा है।
तो आप at least driver group D का एग्ज़ाम कंडक्ट करवा देते। तो फिर इसके पीछे रीज़न क्या है? तो रीज़न आपको कोई सटीक नहीं बता सकता। सटीक या इन द सेंस कि आपको कोई एनटीए से तो कोई है नहीं कि आपको रीज़न बता देता। अगर ये exam Allahabad high court personal करवाता तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती, लेकिन अब एनटीए करवा रहा है तो क्या रीज़न है? तो हम उस चीज़ को सिर्फ एक जो हमारा अनुभव है अब तक कर रहा है उसके बेसिस पे हम चीज़ों को बता सकते हैं। चूँकि मैंने आपको डेट बताई थी कि पच्चीस से पहले आपका जो सारे एग्ज़ाम है स्टेज टू के उनके एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाएंगे। तो रीज़न इसके बहुत ऐसे हैं, जैसे अभी स्किल टेस्ट की बात करें तो उधर भी एसएससी का भी स्किल टेस्ट चल रहा था, तो ये भी एक छोटा सा रीज़न हो सकता है। दूसरा रीज़न ये है कि इस एनटीए के पास ऐसे बहुत सारे एग्ज़ाम हैं जो आप और हम जानते भी नहीं हैं। जो बहुत फेमस एग्ज़ाम होते हैं उनको तो हम हम और आप जानते हैं, लेकिन ऐसे बहुत छोटे छोटे एग्ज़ाम होते हैं जो आप हम और आप नहीं जानते हैं, वो भी चीज़ एनटीए करवाता है। तो उसके पास स्रोत की हो सकता है कमी हो, वो डेट अवेलेबिलिटी की जो है वो वो चीज़ की कमी हो। तो ऐसे बहुत सारे रीजन्स हो सकते हैं, हम कोई बहुत एग्जैक्ट नहीं बता सकते हैं और ना ही कोई भी आपको यूट्यूबर एग्जैक्ट रीज़न बता सकता है, वो सिर्फ आपको बोतल में उतार सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ को आप भी थोड़ा समझा कीजिए। अगर सॉफ्टवेयर इश्यू होता तो ग्रुप डी वाला एग्ज़ाम तो उन्हें कंडक्ट करा लेना चाहिए था, उसमें तो कोई सॉफ्टवेयर वाली बात तो थी नहीं। क्या आपने कभी इस चीज़ के रिगार्डिंग सोचा? तो बस हम देख रहे हैं कि एक भेड़ चाल चल रही है, जो एक यूट्यूबर बता दिया उसी चीज़ को सारे यूट्यूबर फॉलो कर रहे हैं। चलिए, बाकी अगर आपको इसके रिगार्डिंग और तो देखिए, तो एग्ज़ाम अब कब कंडक्ट होगा, तो देखिए ये चूँकि बताना काफ़ी मुश्किल है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि जितना जल्दी से जल्द पॉसिबल होगा एनटीए इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराएगा, क्योंकि इसमें देर करने वाली कोई बात है नहीं। ALLAHABAD HIGH COURT की तरफ से एनटीए को प्रेशर है, तो एनटीए को जब भी एनटीए जब भी रिलैक्स लगेगा, मतलब रिलैक्स इन द सेंस कि एग्ज़ाम को कराने की स्थिति में होगा, वो बहुत जल्द ही आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। हो सकता है कि लास्ट फरवरी या मार्च फर्स्ट वीक वीक तक आपका इसका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट हो सकता है, पूरे पूरी चांसेस है। तो जितना जल्दी होगा वो आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाएगा। हाई कोर्ट की तरफ से प्रेशर है एनटीए पर। और बाकी अगर आपकी और भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ें, ताकि आपको ऑथेंटिक जो न्यूज़ है ExamOri चैनल के माध्यम से मिलती रहती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल।